चलिए दोस्तों, आज मैं बनाऊंगी हरी मिर्च और लहसुन का चटपटा मसालेदार अचार। इसको बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, फटाफट बनकर हो जाता है ये तैयार और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। इसको किसी भी खाने के साथ आप सर्व कर दीजिए, बस थोड़ा सा खाने का टेस्ट बढ़ा देता है। पूड़ी या पराठे के साथ बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो चलिए बनाते हैं। अगर रेसिपी आपको ये पसंद आए तो please like ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को भी मेरे सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मैंने लिए थे 250 ग्राम हरी मिर्च। इसके बाद मैंने उसको धो लिया था, अच्छे से सुखा लिया। इसके बाद मैंने इसको कट कर लिया। इसमें मैंने लहसुन को भी छील करके कट करके मिक्स कर दिया। इसके बाद मैंने इसको एक घंटे तक धूप में सुखा लिया। इसमें बिल्कुल भी पानी और मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए। अगर लंबे समय तक चलाना है अचार को तो इसको एक घंटे तक आप धूप में सुखा लीजिए या फिर पंखे में भी सुखा सकते हो। तो ये तैयार हो गया है। चलिए अब इसके लिए मसाला बनाते हैं। लेंगे एक पैन, उसमें डालेंगे दो छोटे चम्मच पीली सरसों और एक चम्मच मैंने जीरा लिया है। एक बड़ा चम्मच देखिए मैंने सौंफ लिया है। एक बड़ा चम्मच यहाँ पर लेंगे साबुत धनिया और एक छोटा चम्मच डाल दीजिए इसमें मेथी दाना। अब मैं इसमें एक छोटा चम्मच डाल रही हूँ तड़के वाली जो सरसों आती है ना, वो मैं इसमें डाल रही हूँ। इसकी जगह काली सरसों भी डाली जा सकती है या फिर आप पीली सरसों को भी डाल के बना सकते हो। अब देखिए सभी मसालों को हम ऐड कर देंगे और इसको कुछ सेकंड तक गर्म कर लेते हैं, ज़्यादा नहीं, बस हल्का सा इसको भूनना है। जब इसमें अच्छी सी खुशबू आने लगे तो बस गैस को कर दीजिए बंद। इसके बाद हमें इसको पीस लेना है। तो दरदरा सा पीसेंगे, ज़्यादा बारीक नहीं करना है। तो देखिए मैं मिक्सर ग्राइंडर में डाल रही हूँ और इसको मैं पीस लूँगी अब। तो इसको ठंडा करके पीसिएगा, गरम गरम नहीं पीसना है। अभी देखिए यहाँ ठंडा हो चुका है, अब चलिए इसको पीस लेते हैं। अब देखिए मैंने इसको पीस लिया है। अब इसको हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं और इसमें देखिए अब डालेंगे एक बड़ा चम्मच हल्दी और दो बड़े चम्मच नमक। नमक इसमें थोड़ा सा ज़्यादा ही जाता है अचार में। अब इसमें डालेंगे हम सरसों का तेल। तो चार बड़े चम्मच अभी हम सरसों का तेल डाल रहे हैं। मसाले में अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए, तो बस ये देखिए अचार का मसाला वो बनकर तैयार हो गया है ना, फटाफट कितना आसान है। तो बस अब इसमें मिला दीजिए जो लहसुन और हरी मिर्च कट करके रखा था, अच्छे से इसको मिक्स कर देना है। ये देखिए, और बस ये हरी मिर्च का अचार बनकर हो गया बिल्कुल तैयार। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप डाल सकते हो नींबू का रस। तो आप दो से तीन नींबू का रस निकाल करके डाल दीजिए, पर मैं डाल रही हूँ इसमें सिरका। ये घर का बना हुआ सिरका है, तो दो बड़े चम्मच में इसमें सिरका डाल रही हूँ। काफ़ी खट्टा है, तो इससे थोड़ी खटास आ जाती तो अचार का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो आप इसकी जगह नींबू का रस या फिर विनेगर भी डाल सकते हो। और बस अच्छे से कर देंगे इसको मिक्स। और बस इसके बाद आप ले लीजिए कोई भी जार, कांच के जार में डालिएगा तो अचार ज़्यादा समय तक आप रख सकते हो इसको। तो जो भी जार लीजिए वो बिल्कुल सूखा हुआ होना चाहिए, उसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर या पानी नहीं होना चाहिए। तो ये देखिए बिल्कुल धूप का सुखाया हुआ। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने इसको ले लिया है जार को और इसमें अच्छे से भर देंगे।
बस देखिए इसको अच्छे से ऊपर तक फिल कर देना है। तो कितना आसान था ये हरी मिर्च और लहसुन का अचार। इसमें आप अदरक को भी छोटे-छोटे पीस कट करके डाल सकते हो। और अगर हरी मिर्च ज़्यादा तीखी ना हो तो एक चम्मच आप लाल मिर्च का पाउडर भी इसमें ऐड कर सकते हो। पर ये हरी मिर्च बहुत ज़्यादा तीखी है तो मैंने इसमें नहीं ऐड किया है। तो देखिए यहाँ पर अचार मैंने अच्छे से फिल कर दिया और ऊपर से डाल दिया मैंने इसमें सरसों का तेल और बस इसको बंद कर दूँगी। अगले दिन इसको धूप में रख दूँगी दो दिन के लिए, बस ये खाने लायक हो जाता है। तो बस दो दिन आप धूप में दिखा दीजिए और बस फिर आप छः महीने तक ये बिल्कुल भी अचार नहीं ख़राब होगा। तो दोस्तों बताइएगा कमेंट करके ये रेसिपी कैसी लगी है, अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.